हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम अमान सिंह, आप देख रहे हैं UP ONLINE COACHING। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती फॉर्म भरने में काफ़ी समस्याओं का सामना अभ्यर्थियों को करना पड़ रहा है। मैंने भी देखा, मैंने भी अपने भाई का फॉर्म अप्लाई किया, अपना भी फॉर्म अप्लाई किया, उसमें देखा कि काफ़ी समस्याएँ आ रही हैं। सबसे पहली समस्या तो ये बच्चों की आ रही है कि ओटीपी की समस्या है। दूसरी समस्या है दोस्तों, आईडी प्रूफ में क्या भरें, बच्चे अभी तक अनभिज्ञ हैं। फॉर्म प्रिंट की समस्या, कभी-कभी फॉर्म सबमिट हो जा रहा है तो इट इज एरर बताने के बाद फॉर्म प्रिंट भी नहीं हो रहा है। सबसे महत्वपूर्ण समस्या है जिन लोगों का मोबाइल नंबर खो गया है वो अब क्या करें। वो काफ़ी बहुत सारे ग्रुप में ग्रुप बना करके आपस में बेचारे बात कर रहे हैं और इधर-उधर भटक रहे हैं। लेकिन जो इसके लीडर थे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के, नब्बे संतानवे हो या चालीस पैंतालीस में जो भी लीड कर रहे थे, वो लीडर अब कहाँ गए, मैं ये पूछना चाहता हूँ। वो लीडर अब कहाँ गए, अभी वो मोबाइल नंबर चेंज करवाने के लिए क्यों नहीं दौड़ रहे हैं? पैसा लेने के लिए तो वो दौड़ रहे थे, जब उनको पैसा चाहिए। नब्बे संतानवे प्रबल समर्थक नाम से बहुत सारे ग्रुप बने हुए थे, नब्बे संतानवे कट्टर समर्थक। अब वो जो लीडर हैं वो एस सी आर टी पे क्यों नहीं जा रहे हैं? मेरा जहाँ तक मानना है उनका उद्देश्य केवल और केवल दोस्तों पैसा कमाना था, जहाँ तक मुझे लगता है। अब उनका काम हो गया, रिजल्ट आ गया, नब्बे संतानवे पे फैसला आ गया, आज हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी है, अभी भी वो पैसा लेने के चक्कर में पड़े हुए हैं। और दूसरी बात यह है कि अभी भी वो जो बच्चों की जेन्युइन समस्या है उसका समाधान नहीं कर रहे हैं। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में आपने देखा होगा कि वो मोबाइल नंबर चेंज करने का प्रावधान किया गया था, इसमें नहीं किया गया है। और कार्यालय से ये जानकारी मिली है कोरोना है। मैं ये पूछना चाहता हूँ, अगर एक ऑप्शन आप अलग अलग से बढ़ा देंगे मोबाइल नंबर चेंज करने का, तो क्या कोरोना उस ऑप्शन की वजह से उस वेबसाइट पे अटैक कर देगा? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। तो देखिए कैसे फॉर्म को भरें, पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा फॉर्म को सबमिट कैसे करें दोस्तों। देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, जो प्रोसीजर है, स्टेप तीन स्टेप है इसमें। पहला स्टेप है उसका जेन्युइन आपको जानना है विज्ञापन में क्या-क्या सुझाव दिए गए हैं और क्या-क्या सावधानी बरतनी है। दूसरा है, दूसरा स्टेप आपको रोल नंबर भरना है, अपनी जन्मतिथि भी भरना है आपको दोस्तों, और मोबाइल नंबर भरना है। अब मोबाइल नंबर देखिए यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया, कृपया सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 में भरे गए मोबाइल नंबर को यहाँ टाइप करें। अब सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में जो मोबाइल नंबर आपने भरा था वो अगर आपके पास नहीं है तो उसे चालू करवा लीजिए, इसका यही एक फिलहाल में विकल्प है। जन्मतिथि भरें, रोल नंबर, कृपया सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा रिजल्ट डाटा के रोल नंबर को यहाँ टाइप करें। जो आपका रिजल्ट आया, आपको फॉर्म भरने में दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी दोस्तों, केवल दो चीज़ों की। पहला क्या है, सहायक सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट का प्रिंट अपने हाथ में ले लीजिए।
दूसरा, कोई एक आईडी प्रूफ ले लीजिए, तीन आईडी प्रूफ में से। पहला आईडी प्रूफ है पासवर्ड पासपोर्ट, दूसरा आईडी प्रूफ है ड्राइवरी लाइसेंस, तीसरा आईडी प्रूफ है दोस्तों निवास प्रमाण पत्र का प्रमाण पत्र क्रमांक लगेगा। प्रमाण पत्र क्रमांक, अब इस दुविधा में आप मत रहिएगा कि किस ईयर का लगेगा, आपके पास इस समय वो मौजूद होना चाहिए और वो नेट पर शो करना चाहिए, बस इतनी सी बात है। 2014 का हो, 2010 का हो, 2015 का हो, उससे कोई मतलब दोस्तों फिलहाल फॉर्म भरने में और काउंसलिंग के समय भी जो आईडी प्रूफ लगाएंगे उसमें नहीं है। कितना भी पुराना हो, नेट पर शो कर रहा है, आप उसे भर सकते हैं। लिखा हुआ कोड टाइप करेंगे, जनरेट करेंगे ओटीपी। ओटीपी कई बार नहीं आ रहा है दोस्तों। अगर ओटीपी आपका नहीं आ रहा है तो एक चीज मिस्टेक आप और समझ लीजिए, कहीं ना कहीं रोल नंबर में या जन्मतिथि भरने में आपसे मिस्टेक हुई होगी, या फिर मोबाइल नंबर को टाइप करने में ही आपसे मिस्टेक हुई होगी, क्योंकि जब हम फॉर्म भर रहे थे तो हमने इन सब चीज़ों को महसूस किया। और दूसरे स्टेप में दोस्तों आपको करना क्या है, दूसरे स्टेप में आपको मैं आपको दिखा देता हूँ। दूसरे स्टेप में दोस्तों आपको केवल यहाँ से भरना है। अब यदि अभ्यर्थी शिक्षा मित्र के रूप में नियुक्त तिथि के अद्यतन सतत कार्यरत है तो उसका विवरण दें। अगर आप शिक्षा मित्र हैं तो आपको चौदह नंबर पे भरना है कुछ, अगर शिक्षा मित्र नहीं है तो आपको कुछ भी नहीं भरना है। पंद्रह नंबर पे शिक्षा मित्र है या नहीं है आपको वैवाहिक स्थिति को स्पष्ट करना है। और एक बात और जान लीजिए, एक पुरुष की अगर दो स्त्रियां हैं तो उनका अभ्यर्थन रद्द कर दिया जाएगा काउंसलिंग के समय पे। अगर एक महिला के दो पति हैं तो उनका भी अभ्यर्थन रद्द कर दिया जाएगा, ऐसा विज्ञप्ति में लिखा है। फोटो पहचान पत्र संख्या में आपको वही आईडी प्रूफ लगाना है। अब आईडी प्रूफ पे आप कौन सा लगाएंगे, या तो निवास प्रमाण पत्र, या तो पासपोर्ट, या तो ड्राइवरी लाइसेंस, इसके अलावा कुछ और नहीं चलेगा। किसी भी डेट का हो, बस नेट पर शो करना चाहिए। मैंने फॉर्म भरा है और इसमें आपको कोई भी दुविधा की स्थिति में नहीं रहनी चाहिए। रीजन, क्योंकि मैं सब चीज़ों का मूल्यांकन करने के बाद ही दोस्तों ये वीडियो बना रहा हूँ। सब चीज़ों का मूल्यांकन करने के बाद ही ये वीडियो बना रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। और मेरा नाम मान सिंह है, ये मेरा ही है, आप देख सकते हैं मान सिंह स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। मेरा मोबाइल नंबर भी आपको दिखाई दे रहा है, गृह जनपद, पिता का नाम, माता का नाम, सब कुछ आपको मोबाइल पर, रजिस्ट्रेशन संख्या, रोल नंबर, आवेदित जनपद का नाम, सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है। ये मेरा खुल गया है। और उसके बाद दोस्तों आपने देखा यहाँ पर आप, आप, आप देख सकते हैं मेरा पूर्णांक प्राप्तांक, ये सब पहले से भर के आ जाएगा आप, आपके एग्जाम में, आपके एग्जाम में ये पहले से भरकर दोस्तों आ जाएगा। अब रही बात, अब रही बात इसके बाद क्या करें, कभी-कभी क्या हो रहा है दोस्तों, फॉर्म प्रिंट नहीं हो रहा है। फॉर्म प्रिंट की समस्या काफ़ी गंभीर है। फॉर्म प्रिंट नहीं हो रहा है, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा लेकिन प्रिंट नहीं होगा, तो बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। बाद में जो स्टेप थ्री दिया है वहां पर जाकर के यही खुलेगा, रोल नंबर, जन्मतिथि और मोबाइल नंबर भर करके फॉर्म को प्रिंट कर सकते हैं। दस बार एरर बताए, दस बार भरिए, पच्चीस बार एरर बताए, पच्चीस बार भरिए। यही एक समस्या का समाधान है। इसके अलावा इन समस्याओं का कोई और समाधान नहीं है। बच्चे बार बार पूछ रहे हैं कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा, कब का लगेगा, तो मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूं, आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो, उसका प्रमाण पत्र क्रमांक आपको भरना है, वो नेट पर शो किया जाना आवश्यक है। कभी का हो, 2010 का हो, 2015 का हो, 2020 का हो, उससे मतलब नहीं है। ये चीज़ आप यहीं पर स्पष्ट कर लीजिए। इसके अलावा मोबाइल नंबर में अभी भी संशोधन का कोई, कोई ऑप्शन, दूसरा विकल्प नहीं आ रहा। आईडी प्रूफ में केवल आपको तीन ही विकल्प मिल रहे हैं। आईडी प्रूफ में पहला पासपोर्ट आपको लगाना है, दूसरा ड्राइवरी लाइसेंस लगाना है और तीसरा आपको लगाना है दोस्तों निवास प्रमाण पत्र का प्रमाण पत्र क्रमांक भरना है। बशर्ते तीनों आईडी प्रूफ वहां पर इंटरनेट पे शो किए जाने आवश्यक है। और फाइनल प्रिंट का आवेदन भी काउंसलिंग हेतु भरा हुआ आवेदन प्रिंट पत्र का प्रिंट अनिवार्य है, ये जान लीजिए। अगर आपके पास आवेदन पत्र का प्रिंट नहीं है, काउंसलिंग में आप बाहर हो जाएंगे, हो सकते नहीं हैं, हो जाएंगे। काउंसलिंग हेतु भरा हुआ आवेदन पत्र का प्रिंट अनिवार्य है। अगर आपको और कोई समस्या आती है, मैंने फॉर्म भरा, कई बार ओटीपी आएगा, 20 बार ओटीपी आएगा, अगर पहली बार ओटीपी आया फॉर्म सबमिट नहीं हुआ, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, दोबारा भरेंगे, नहीं सबमिट होगा, दोबारा ओटीपी आएगा, 10 बार भरेंगे, 10 बार ओटीपी आएगा, ये आप जान लीजिए कंफर्म रूप से। 10 बार भरेंगे, 10 बार ओटीपी आएगा। और जिन बच्चों का मोबाइल नंबर चेंज हुआ है, वो उन बच्चों के साथ मेरी सहानुभूति है। मैं चाहता हूं कि ये कि बेसिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश द्वारा कोई जल्दी से जल्दी कोई कठोर कदम उठाया जाए, क्योंकि वो नेता तो अब भगोड़े साबित हो गए हैं जो नेता पैसा वसूल करके डबल बेंच, सिंगल बेंच और सुप्रीम कोर्ट में लड़ रहे हैं। ठीक है, आप अगर स्टे को रोक भी देते हैं तो उन बच्चों का क्या, जिन जो बच्चे पास होते हुए भी केवल मोबाइल नंबर की समस्या के कारण अपना फॉर्म सबमिट नहीं कर पा रहे हैं। वो नेता केवल पैसा कमाने में लगे हुए हैं दोस्तों, इसके सिवा उनके पास कोई और उपचार नहीं है, इसके अलावा और उन, उनके पास कोई और काम नहीं है। और दूसरी बात, इस भर्ती में कुछ धांधलियां हुई हैं, उसका बहुत ऑथेंटिक प्रमाण मेरे पास नहीं है, इसलिए मैं उस पर बात नहीं करना चाहता हूं, लेकिन धांधली के बारे में आप क्या रा-, राय रखते हैं ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और देखिए एक न्यूज और है, एसटी के 1110 पद खाली, मतलब एसटी की जो टोटल संख्या थी उसमें से 1110 पद खाली हैं, एससी अभ्यर्थी को मौका मिलेगा, उसमें एसटी की सीटों पर एससी अभ्यर्थी को मौका मिलेगा। और एक चीज ओवरलैपिंग से रिलेटेड मुद्दा था, उसको भी सुन लीजिए। अनारक्षित पदों के लिए सबसे अधिक जोर आजमाइश, प्रयागराज उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में सबसे अधिक जोर आजमाइश अनारक्षित वर्ग की 50% या चौंतीस हजार पाँच सौ सीटों पर होगी। परीक्षा में सामान्य वर्ग के छत्तीस हजार छह सौ चौदह, ओबीसी वर्ग के चौरासी हजार आठ सौ अड़सठ अभ्यर्थी पास हैं। परीक्षा में सफल आठ हजार अट्ठारह शिक्षा मित्र को प्रतिवर्ष दो पॉइंट फाइव पॉइंट के हिसाब से अधिकतम 25 अंक का लाभ गुणांक मिलेगा। इस स्थिति में आठ हज़ार अट्ठारह शिक्षा मित्रों का चयन अनारक्षित वर्ग में हो जाएगा। बची हुई सीटें छब्बीस हज़ार चार सौ बयासी सीटों पर हाई मेरिट वाले सामान्य ओबीसी, एससी, एसटी के अभ्यर्थी जोर आजमाइश करेंगे। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में उत्तर प्रदेश में प्रवृत्त अधिनियम एवं राज्य सरकार के आदेश के अनुरूप देय होगा। विजय शंकर मिश्र, कार्यवाहक सचिव बेसिक शिक्षा परिषद। तो देखिए, ये जो एसटी की सीट खाली है उस पर एससी अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा। अभी तक तो यही है। यूपी में अनुसूचित जनजाति को दिया जाता है दो प्रतिशत आरक्षण। तो दो प्रतिशत आरक्षण के हिसाब से आप उनहत्तर हज़ार का निकाल लीजिए कितना होता है। यहाँ पर निकाल के बतलाने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको दोस्तों फॉर्म में कोई भी समस्या आती है, आप कमेंट बॉक्स में आकर के मुझसे पूछ सकते हैं, मैं पूरा सहयोग करने का प्रयास करूंगा। फॉर्म भरने में कोई भी समस्या आती है, आप 10 बार भरिए, 25 बार भरिए, कुछ लोगों का फॉर्म 70 बार, 80 बार, 100 बार भरने के बाद सबमिट हुआ, क्योंकि वेबसाइट सही से नहीं चल रही है। रही बात, फिर से मैं बताना चाहता हूं कि आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट, पासपोर्ट और ड्राइवरी लाइसेंस नेट पर शो किया जाना चाहिए और वो कभी का हो उससे मतलब नहीं है, उससे मतलब नहीं है, क्योंकि इस लॉकडाउन के समय में ज़रूरी नहीं है कि सबके पास इस समय करंट टाइम में बनवा करके उनके पास मौजूद रहे। तो दोस्तों ये रहा मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो भी सुझाव आप देना चाहते हैं सुझाव दे दीजिएगा, जो भी सहायता चाहते हैं वो सहायता आप ले सकते हैं। आपको मेरे प्रिंट किए गए फॉर्म का पीडीएफ चाहिए वो भी मैं उपलब्ध।